Hello students, welcome to my channel. तो इसमें वीडियो में हम सॉल्व कर रहे हैं हमारे चैप्टर 7 का एग्जांपल नंबर 5, integration करना है। तो यहाँ भी आपके ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है बट अब डिफरेंट फॉर्म में है। तो फर्स्ट आप यहाँ पे देखो, आपको साइन एम एक्स को इंटीग्रेट करना है। तो जब भी आप किसी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन को इंटीग्रेट कर रहे हो तो यहाँ पे आपकी एक ही टर्म होनी चाहिए, ना तो कोई कॉन्स्टेंट होना चाहिए, ना आपके टू, टू वेरिएबल होने चाहिए या आपके दो वेरिएबल का एडिशन हो, इस तरह से नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे हमारे पास क्या है, x के साथ में m मल्टीप्लाई में है। तो इस, इस कंडीशन में जब कहीं पर भी किसी भी फॉर्म में ये कंडीशन अगर आ जाती है तो उसको आपको एक दूसरा वेरिएबल लेट कर लेना है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, let m x equal to t है। नाउ अब आप इसको डिफ्रेंशिएट करना है, तो कांस्टेंट डिफ्रेंशिएशन में आ गया जाता है और d by d x of x क्या होता है, 1 होता है। तो ये x का डिफ्रेंशिएशन 1 हो गया और ये आपका x का डी एक्स हो गया और यहाँ पे डी टी हो गया। तो m d x equal to d t, but m हमारे पास यहाँ मल्टीप्लाई में प्रोडक्ट की फॉर्म में नहीं है तो हम m को उधर भेज देते। तो ये आपका कितना हो जाएगा, 1 अपॉन एम हो जाएगा और ये डी टी, यानी इस डी एक्स की जगह पे हम क्या रख देंगे, 1 बाई एम डी टी रख देंगे। नाउ इंटीग्रेट करो तो डी एक्स की जगह 1 by m, 1 by m constant हमने बाहर लिख दिया, साइन एज इट इज, और एम एक्स की जगह पे हम क्या लिखेंगे, एम एक्स की जगह पे टी और ये डी टी हो गया। तो अब आपका साइन का integration आपको आते ही माइनस का कॉस टी हो जाएगा। तो ये आपका यहाँ पर कितना हो जाएगा, 1 अपॉन एम माइनस का कॉस टी प्लस सी हो गया। अब टी की वैल्यू रख दो तो ये हो गया minus 1 upon m cos t की जगह पे हम रखेंगे एम एक्स जो हमने लेट किया था। तो ये आपका यहाँ पर हो गया एम एक्स और ये प्लस आपका सी हो गया। तो ये इस तरीके से हमें सॉल्व करके दिखाना है। अगर आप डायरेक्ट करना चाहो, अगर ये आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आता है तो आपके दिमाग में रखो कि यहाँ पे वेरिएबल के साथ में जो भी मल्टीप्लाई में होगा वो यहाँ पे डिवाइड में आ जाएगा। इस तरीके से आप इसको शॉर्ट तरीके से कर सकते हो। नाउ सेकेंड पार्ट देखते हैं इसी का। तो सेकेंड क्वेश्चन आप यहाँ पे देखो, 2 है, कांस्टेंट है, x है और sine x square plus 1 है। तो यहाँ पे आप देखो 2 को तो बाहर ले लो, 2 का यहाँ पे कोई रोल नहीं है। फिर x हो गया, फिर sine x square plus 1 आपका डी एक्स हो गया। तो सबसे पहली बात जो मैंने आपको बताई थी कि साइन एक सिंगुलर फॉर्म में होना चाहिए, यहाँ पे ना तो वेरिएबल के साथ में कोई प्लस होना चाहिए, ना माइनस होना चाहिए, ना उसके प्रोडक्ट में कुछ होना चाहिए, ना डिवाइड में कुछ होना चाहिए। बट यहाँ पे ये फॉर्म इस तरीके से आ रही है, हमें सिंपल फॉर्म इस तरीके से चाहिए, जैसा ऊपर हमने ये किया ना टी एक वेरिएबल होना चाहिए यहाँ पे, तो आपको उसको क्या कर लेना है, लेट कर लेना है। और यहाँ पे देखो एक, यहाँ पे एक आपका फंक्शन एक्स जो है वो इसके प्रोडक्ट में भी है, तो ये डायरेक्ट तो हम इसका सोल्यूशन नहीं कर सकते हैं, बट आपके दिमाग में अगर ये चीज़ है कि हाँ यहाँ पे ये टर्म नहीं होनी चाहिए तो बस आप उसी को लेट कर लो। तो let x square plus one equal to t है। नाउ डिफ्रेंशिएट करो तो एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा, कांस्टेंट है उसका जीरो होता है डिफ्रेंशिएशन, तो ये आपका x का डी एक्स इक्वल टू आपका डी टी हो गया। तो हमारे पास देखो x भी है, डी एक्स भी है, 2 नहीं चाहिए तो 2 को उधर भेज देते हैं, तो x d x equal to one by two d t हो गया, तो उधर भेज देंगे ये वाला वन बाय टू, आप रखो वैल्यू, तो ये एक टू हमारे पास पहले से है, एक वन बाय टू हमारे पास यहाँ पर और आ गया है, ठीक है। फिर integration of x d x की जगह पे हम क्या रख देंगे, वन बाय टू रख चुके हैं, ये डी टी, डी टी को हम लास्ट में रखते हैं, और ये आपका यहाँ पर साइन हो गया है, और एक्स स्क्वायर प्लस वन की जगह हमने क्या लेट किया था, तो ये टी हो गया। अब हम यहाँ पे इजीली डिफरेंट यहाँ पे इंटीग्रेट कर पाएंगे। तो साइन एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है, माइनस का कॉस टी, तो टू से टू कैंसिल हो गया, माइनस का कॉस टी प्लस आपका सी हो गया। तो टी की वैल्यू रख दो, तो माइनस का cos x square plus one plus आपका सी हो गया, ठीक है। अगर आप ये इस तरह से स्टोरी दिमाग में नहीं बनाओगे कि इसके साथ में कुछ एक सिंगल टर्म होनी चाहिए, तो आपके दिमाग में आएगा ही नहीं कि इसको कैसे सॉल्व करना है। तो इस तरह के बहुत हजार क्वेश्चन हो सकते हैं, अगर आप कंसेप्ट से याद रखोगे तो बहुत ईजिली उसको सॉल्व कर पाओगे। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से आ रहा है यहाँ पे, थर्ड वन, आपको इंटीग्रेट क्या करना है, tan power four root x, sec square root x और रूट एक्स। तो अब आपके माइंड में चाहे यहाँ तीन टर्म दी हुई है, बट आपके माइंड में हमेशा यही रहना कि यहाँ पे यार रूट एक्स नहीं होना चाहिए, यहाँ पे एक सिंगल टर्म होनी चाहिए थी, रूट तो नहीं होना चाहिए था। तो हम यहाँ पे उसी आइडिया को लेकर के चल रहे हैं और रूट एक्स को हमने यहाँ पे क्या मान लिया, टी मान लिया। तो रूट एक्स यानी क्या हो गया, एक्स की पावर वन बाय टू जो है वो हमारा टी हो गया। नाउ अब इसको डिफ्रेंशिएट करो, अपने आप आपका सोल्यूशन आता जाएगा। तो एक्स की पावर वन बाय टू को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये वन बाय टू बाहर आ गया, एक्स की power one by two minus one, तो ये माइनस का वन बाय टू और d x equal to d t हो गया। तो एक्स की पावर माइनस वन बाय टू के आपका यहाँ पे आप क्या लिख सकते हो, रूट एक्स लिख सकते हैं। तो ये वन बाय टू इंटू इसको हम वन अपॉन, यानी नीचे आके पॉजिटिव हो जाएगा, पॉजिटिव में पावर वन बाय टू तो रूट एक्स हो गया, और ये d x equal to d t हो गया। तो हमारे पास तो यहाँ नीचे कहीं टू है नहीं, इस टू को हम उधर भेज देते हैं, तो ये हो गया one by root x d x equal to आपका टू डी टी हो गया। अब हम वैल्यू पुट कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे देखो आपके पास में ये है ना वन बाय रूट एक्स ये है, ये अगर मैं देखा जाए तो ये वन लिख दो, one upon root x d x equal to आपका यहाँ पे क्या हो गया, डी टी हो गया। तो हम रखें वैल्यू, तो ये integration ऑफ इस one by root x d x की जगह one upon root x d x की जगह हम रख लेते हैं डी टी, तो डी टी हम रखेंगे लास्ट में। फिर tan power four root x की इस जगह भी टी रखेंगे और सेक्स स्क्वायर इस जगह भी टी रखेंगे, तो ये आपका हो गया टेन पावर फोर टी और ये आपका यहाँ पर हो गया सेक्स स्क्वायर टी हो गया, डी टी हो गया। अब क्या करें, हमें तो अभी भी इसका integration नहीं आता, क्योंकि ऐसा कोई फॉर्मूला हमने याद नहीं किया कि जिसमें ये पावर का integration हमें आता हो। तो अब आप यहाँ पे क्या लेट करोगे, तो देखो मुझे पता है कि टेन को अगर मैं यहाँ पे कोई और वेरिएबल टी तो हम ले चुके हैं, यू ले लेती हूँ, तो टेन का जो integration होता है वो सेक्स स्क्वायर होता है, तो एक टर्म यहाँ से हट जाएगी। तो वही इसी तरीके से आपको भी सोचना है कि इसमें से क्या ले कि कुछ काम बने। तो let tan t equal to u ले लिया, डिफ्रेंशिएट करोगे तो सेक्स स्क्वायर टी D t equal to d u हो जाएगा। एक टर्म यहाँ से गायब हो जाएगी, तो ये देखो टेन टी, टेन टी को हमने यू लिया तो ये यू पावर फोर हो गया। Sec square t d t की जगह क्या हो गया आपका डी यू हो गया, ठीक है। अब इसका तो integration आपको आता है, ये तो आप इजीली कर पाओगे। तो ये कितना हो जाएगा, यू की power n plus one upon n plus one यानी फोर प्लस वन यानी फाइव, और नीचे भी फोर प्लस वन यानी फाइव हो गया, और ये प्लस आपका यहाँ पर सी हो गया, ठीक है। तो अब क्या करें, अच्छा कुछ गड़बड़ किया क्या, हम कुछ भूल गए हैं शायद, यहाँ टू डी टी था ना, टू रखना भूल गए हैं, यहाँ पे टू भी आएगा, ठीक है। चलो अब आप यहाँ पे वैल्यू रखते जाओ। सबसे पहले यू की वैल्यू रखो, यू की वैल्यू टेन टी है तो ये tan power five t upon five plus आपका सी हो गया, और टू हमारे पास यहाँ पहले से चल रहा था, ठीक है। अब यहाँ टी की भी फिर से वैल्यू रखो, तो टी की वैल्यू क्या थी आपकी, रूट एक्स थी, तो ये यहाँ पे रख दो, तो ये कितना हो गया two by five tan power five t की जगह पे root x plus c, this is your final answer, ठीक है। तो हमने जैसे अपना ब्रेन को हमने मेकअप कर रखा था कि यहाँ पे एक ही टर्म होनी चाहिए, तो हमने वही लेके चला, हमें सोचना ही नहीं पड़ा कि क्वेश्चन में क्या करना है, आगे कैसे बढ़े, तो आगे बढ़ने का जरिया तो हमने पहले से ढूंढ रखा है। चलो एक और देखते हैं। अब हमें इंटीग्रेट करना है sine tan inverse x upon one plus x square d x को। तो फिर से वही, ना ये देखना है ना ये देखना, कुछ नहीं देखना आपको। तो ये पता है कि साइन के साथ यहाँ पे एक टर्म होनी चाहिए, चाहे वो ए हो बी हो कोई भी अल्फाबेट हो, बट ये तो पूरा टेन इनवर्स एक्स यहाँ लेकर आ गया। तो हमें बस क्या वही दिमाग में कि यहाँ पे तो एक वेरिएबल होना चाहिए, वो नहीं है, तो हमें इसको लेट करना है। तो लेट टेन इनवर्स एक्स जो है वो आपका यहाँ पे टी ले लिया। तो टेन इनवर्स एक्स का डिफ्रेंशिएट करेंगे। अब डिफ्रेंशिएशन आपको आता ही है, differentiation of tan inverse x क्या होता है, one upon one plus x square d x equal to d t हो जाता है। तो यहाँ देखो ये इसके मल्टीप्लाई में अगर मैं वन लिख दूँ तो one upon one plus x square d x तो हमारे पास है ना, तो ये हो गया हमारे पास में। तो सबसे पहले देखो साइन यहाँ पर है, टेन इनवर्स एक्स की जगह हमने टी रख दिया, one upon one plus x square d x की जगह पे हमने डी टी रख दिया, हो गया हमारा काम, हमें कुछ सोचना ही नहीं पड़ा, एक चीज हमने याद रखी है। तो इसके बाद integration ऑफ साइन टी क्या हो जाएगा, माइनस का कॉस टी प्लस आपका सी हो गया। नाउ टी की वैल्यू दो, माइनस का कॉस टी की वैल्यू हमारे पास है टेन इनवर्स एक्स और ये प्लस आपका सी हो गया, हो गया इजीली सॉल्व, कुछ आपको याद नहीं रखना पड़ा। तो आई होप आपको एग्जाम्पल नंबर 5 अच्छे से समझ में आया। तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दे। Thank you.